हेलो दोस्तों, मैं Pragya Jha स्वागत करती हूँ आप सभी का मेरे इस चैनल में। आज जो कहानी मैं आपको सुनाने वाली हूँ वो कहानी दो भागों में है, Raghav पार्ट 1, Raghav पार्ट 2। इस कहानी के लेखक हैं Rajneesh Gautam. तो आइए शुरू करते हैं अपनी कहानी Raghav
पार्ट 2। अखबार के हिसाब से तो धूप को कुछ 7:55 पर Raghav के कमरे में दाखिल होना था, पर धूप वो तो ठहरी एक नटखट बच्चे के जैसी। 7:40 पर ही खिड़की फांद कर कमरे में आ गई। उसके यूं अचानक आ जाने से मेज और कुर्सी थोड़ा हड़बड़ा गए। उन्हें तो लगा था रात गुजरने में अभी और पल बाकी हैं। कुर्सी ने धूप को देखकर पिछली रात का प्यार भरा खत अपनी गद्दी के नीचे छुपा लिया और मेज से थोड़ा दूर सरक गई। धूप ने कमरे में नजर दौड़ाई तो देखा Raghav अभी भी गहरी नींद में है। वो चुपके से दबे पांव Raghav के बिस्तर तक जा पहुंची और उसके साथ वहीं उस ऊन के कंबल में पसर गई। Raghav इतना प्यारा लग रहा था नींद में कि धूप से उसकी बंद पलकों को अपने होठों से छुए बिना रहा नहीं गया। धूप के होठों की गर्माहट से Raghav की आंख खुली और उसने दीवार घड़ी की तरफ देखा। 8 बज रहे थे। पास ही स्टूल पर रखी पापा की रेडियो चालू की तो एक पुराना गाना बज रहा था। वो गाना Raghav को यादों की रेलगाड़ी में बिठाकर इस पीली दीवारों वाले कमरे से बहुत दूर पहाड़ों के बीच में बने लकड़ी के घर में ले गया, उसके बचपन वाले घर, जहां वो अक्सर दीवारों पर रंग बिरंगी पेंसिल से कुछ ना कुछ बनाता रहता था। झोपड़ी, आम, गिलास, जाने और क्या क्या। पर उसको सबसे अच्छा लगता था माँ, पापा और खुद को हाथ पकड़कर साथ में बनाना। आप जब छोटे होते हैं तब रोज हाथ में पेंसिल पकड़कर नई नई जादूगरी करते हैं। अपने घर वालों को, दोस्तों को यूं दिखाते हैं कि इससे बेहतर शायद ही किसी ने कागज पर कुछ उतारा हो। बड़े होते होते ये जादू कहीं खो सा जाता है, बचपन का जादू। आज भी Raghav के कमरे में दीवार पर माँ, पापा और उसका एक बहुत प्यारा सा फोटो लगा है। पर आज Raghav कागज पर जादू लिखना भूल गया था। न जाने क्या तलाश रहा है। अब तो डस्टबिन भी कागज के लड्डू खा खाकर खूब मोटा हो गया है, एकदम गोलगप्पे जैसा। अभी भी रेडियो पर वही गाना बज रहा है, ajeebdastan है ये, कहाँ शुरू कहाँ खत्म, ये मंजिलें हैं कौन सी, न वो समझ सके न हम, ajeebdastan है ये।
तो दोस्तों, ये थी कहानी Raghav कमेंट्स में ज़रूर बताएं कि आपको ये कहानी कैसी लगी।
पार्ट 2।
अगर कहानी पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करें और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।